कि एक और नगी वीडियो में आपको फिरसे सवागत है तो आज की इस वीडियो को टॉपिक है साउथ हेवेंड नियू तो प्रजेक्ट के ऊपर में आने से पहले आप लोग को एक ची बता दूब कि अगर आप लोग इस चैनल पर नहीं हो तो अपली चैनल को सब्सक्राइब क कर रहा हूं तो आपको पता नहीं है तो आप मेरा स्टार्टिंग से शेक कर सकते हैं कुरगाओं के हर एक अफ़डेबल को भी तक कवर किया है सेक्टर 92 तक आगे भी कवर कर रहा हूं तो आप चैनल पर नहीं हो तो फिरसे कहा हूं सब्सक्राइब कर लो फ्री आफ कॉस्ट आपको कुछ नहीं जारा आपको सब्सक्राइब बटन दबाना उसके बगल में गंटा है उसको क्लिक कर दो और आपको मेरी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो टाइमली मिल जाएगी तो अभी मैं प्रोजेक्ट की बात करता हूं प्रोजेक्ट की टोटल लैंड है धा यह करमी इनोंने 352 फ्लैट बनाए हुए है जिसमें से चार्ट आवर इनों डेवलप कर रहे है जो पीछे का साइड है इस स्क्रीन पे आपको दिख़गा होगा यह चार्ट आवर है चार्ट आवर के हाइट की बात को तो स्टिल्ट प्लस लेवन की हाइट है अब अब अब आपको कंसेक्शन अपडेट अच्छी नहीं नहीं और अच्छे तरीके से दिखेंगी यह कंसेक्शन अपडेट है जी एलेस साउथ हैवेन्यू की टावर्स थोड़े से तर्फ्यूजन हो रहे हैं यहां से आगे यह जाने देंगे नहीं मुझे बता है अलब आग कि यह आप मैं फूर्द सो जूम इन करता हूं यहां से देख सकते हैं ज्यादा मेजर वर्ग है नहीं बट फिर भी स्पीड अच्छी है इनकी लेबर्स है इनके पास और भी कोरोना टाइम चल लाए तो आपको इपता है कि लेबर्स क्यों नहीं हैं तो इसके लिए बिल्ड कि लेफ्टेंड साइड पर बहुत सारे लेबर्स हैं और बहुत सारे लोग चले भी गया और जीले 1791 के बारे में बताओ तो इसकी ओसिया आ चुकी है फ्यादि इस्टमें स्फिट हो चुक्ई है यह है जीले 1751 दोनों इसेक्टर 92 में आते हैं और यह इनका फ्रंट का कमर् लेन का यह वैसे अगर मैं बताओ नॉमली तो परेंट का जो टावर है वह यह एक नमबर टावर मतलब चार टावर है बेसिकले इस रोम में फर्स्ट है सेकंड थर्ड पोर्थ चारों की अल्मोस्ट ग्राउंड का ही काम हो यह फर्स्ट आवर है इसका सिर्फ भी ग्राउंड पर है अल्मोस्ट और यहां पर मैं जूम इन करके दिखाऊं तो इनकी अलमूनियम फ्रेम्स दिखेंगे आपको जो बेसिकली यह जो आपको दिख रही है यह माईवन सेट्रिंग के लिए यूज होती है यह फ्रेम्स तो बहुत सारे लोग का यह भी कुश्चिन था जी एल जाएगे तो जैसे कोरोना थोड़ा सा ही होगा अब यह आपको ही पता है कोरोना चल ला है तो इस लेबर है नहीं यहां पर कटिंग वगए अगर देखो आप तो आयरें की कटिंग वगए रोकी हुई है यहां पर सो एक नॉमल सा कंस्रेक्शन अपडेट था यह जी एले सा सेक्टर वाई सारे कवर कर रहा हूं और अगर कुछ फूट जाए तो प्लीज आप कमेंट करके बताओ मैं उसको भी कवर करूंगा थैंकि अब भी आपको मैं सुसाइटी की कंप्लीट प्रोज बताऊंगा प्रोज मेंस पॉजिटीव चीज़े जो क्या है जी एले साउथ नहीं करोंगा तो सबसे पहले जो चीज आती यह आती है वह आई वन कंसरक्शन यूज जो आज पे हर अच्छा बिल्डर यूज़ कर रहा है सगी नेचर संसेटी पेरमिड ग्रूप और भी जो जो भी आपको अच्छे लगते हैं उसले नहीं क्यूप्स हैं वो सारे सेम कंस कमर्शल बना हुआ है इसके जस्ट बिल्कुल फ्रेंट साइड पे 24 मेंटर रोड की दूसरी साइड वहां पे सिग्नीचर ग्लोबल का मिनी टाउन्शिप है 23 तो 25 इकर्स की लैंड है जहां पे वो प्लॉट लॉंच करेंगे और मोश्च प्लॉर भी लॉंच कर सकते हैं तो य इन्होंने बना के दिया है और आप अभी भी जाके दे सकते हैं क्योंकि वो और लडी ऑप्रेशनल है क्योंकि फैम्ले इसमें सिफ्ट हो चुकी है फोर्थ पॉइंट इसमें आता है साउथ हेवन्यू के अंदर इन्होंने इस्टिल्ट पार्किंग दिया है जो कि जेले से 251 में नी थिया है ज्यरे 751 में नॉर्मल पार्किंग है आउट सेट ऑपन बट . बहुत लोग को पता ओगा वैसे जहां वहां पर बहुत बड़ा क्रिकेट और बैडमिंटन का कोट है जो कि आप यूज कर सकते होगे सुसाइटी के अंदर निया वो पेड है तो आप यूज कर सकते हो जागे तो यह था इनका सारा पॉजिटीव पॉइंट अब मैं निगेटीव प्याता हूँ तो निगेटीव पॉइंट जो इसमें दू निगेटीव पॉइंट है जो मेजर है मतलब मुझे परस्फनली वो मेजर लगते हैं क्यों यह सुसाइटिको देखते हुए सुसाइटी की लोकीशिन अच्छी है सारी चीज़ अच्छी है कनसेशिन क्युए वगए आपनी पॉसि इस बिल्कुल भी नहीं है मैं सिर्फ फेस टू की बात कर रहा हूं साउथ हेवन नहीं होगी उसमें ग्रेंडरी एरिया जीरो है कुछ भी नहीं है अगर आप उसका मैप देखोगे कुछ भी ग्रेंडरी एरिया है यह नहीं सेकेंड पॉइंट जो आता है मुझे पर्सनली वो थोड़ा सा बेकार लगता है सोसाइटी अगर आप कोई भी सोसाइटी होते है फटबल सोसाइटी कमर्शल उसका ऐसा होना चाहिए कि बंदा अंदर से ऑपरेट कर सके और बहुत ही ज्यादा आउटसाइड नहीं हो इसमें क कर दो कर दो कि बंदर से जड़ा आप अंदर से खिता है झाल झाल